हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो आज मेरे पास एक 12 वाट का एलईडी बल्ब है, ठीक है। आ, इसका जो प्रॉब्लम है, इसका mcpcb नहीं चल रहा है, मतलब बल्ब नहीं चल रहा है। पर ये क्यों ऐसा हो रहा है, मैं आपको प्रॉब्लम दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो अब अगर ध्यान से देखोगे तो एक mcpcb में आपको थोड़ा सा छेद नज़र आएगा, ठीक है। अब गौर से देखो तो इसमें एक छेद नज़र आ रहा होगा आपको, ठीक है। ये जो छेद है यही इसका प्रॉब्लम है। इस ये यहाँ से इसका ये जो S M D L E D है ये फ्यूज़ हो चुका है। तो अब हम दोस्तों क्या कर सकते हैं, तो दोस्तों हम क्या करेंगे कि इस एस एम डी को उखाड़ के यहाँ पर एक 10 ओम का रजिस्टर हम लगाएंगे, ठीक है। वो 10 ओम रजिस्टर ये रहा, ठीक है। इसको हम यहाँ पर लगाएंगे। वो किस तरह से लगाते हैं वो हम आपको दिखाते हैं। और तो दोस्तों यहाँ पर मैंने 10 ओम का रजिस्टर लगा लिया है और इससे ये ठीक हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आपको लगाना है, बीच में शॉर्ट ना होने पाए, ठीक है। ये दो पॉइंट आपस में शॉर्ट ना होने पाए, इस तरह से आपको लगाना है। तो उम्मीद है दोस्तों आप लगा लोगे। तो इस तरह से आप रिपेयर कर सकते हो। और मैंने यहाँ पर रजिस्टर का लेग थोड़ा सा बड़ा रखा है, पर इतना बड़ा मैं कभी रखता नहीं, पर आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने इसका लेग बड़ा रखा है। तो चलिए आप इसका टेस्ट करके देखते हैं। तो दोस्तों मैंने इसको कनेक्शन, कनेक्शन कर लिया है। अब मैं इसको जला के आपको दिखाता हूँ। तो आप इसका रोशनी देख सकते हो, एकदम आंखें धुंधला जाएगी, इतना रोशनी है इसका, ठीक है। और ये मैं डायरेक्ट चला रहा हूँ मेन में, ठीक है।
করিনি। অসুবিধাটা সবে মাছ নিছি।